Hello दोस्तो कैसे हैं? उमीद करता हूँ आप लोग जैसे भी होंगी बहुत ही अच्छी होंगी तो दोस्तो आज मैं मेदिशिन लेकर आःओ हूँ इसोनल आई टी ट्बलेट दोस्तो डोक्टरगाय चैनल मैं आपका स्वागत है, Welcome to डोक्टरगाय चैनल दोस्तो तो आज मैं बात करने वाला हूं इसुनल आईटी टबलेट जिसका मैं step by step मैं आप लोगों के साथ share करने वाला हूं जो इसमें यूज क्या है इसका यूज क्या है और किस-किस बिमारी में पढ़ सकती है और ये बिमारी मेडिसीन देने का रीजन क्या है तो चलते हैं मेडिसी चैनल पर आप लोग अगर पहली वार वीडियो देख रहे हैं अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए तो चलते हैं दोस्तों पहले इसका मैं कुछ MRP है वह देख लेते हैं उसके बाद मेडिसीन के और चलते हैं क्छा दोस्तों कभी ही सिन ले हैं आप लोग आख मुन के कभी भी मैडिसीन ले तो आख मुन के पहले पहले ऍदेख ले इसका मेडििशीन क कितने दिनों का डेट पर घले एक नज़र डालेगा क्योंकि expired जो है medicine का बहुत बड़ी महत पुरन चीज है बहुत यह मुल्यवान चीज है तो दोस्तो इस अनल आई टी जो है यह medicine आज मैं step by step बताने बाला हूं आप लोगों के साथ share करने बाला हूं तो चलते हैं विडियो की और दोस्तों यह medicine इससी जो किसीवी medical shop पर मिल जाएगी यह medicine किसी भी medical shop पर मिल जाएगी तो आप लोग बने रहे यह 40MG की है यह एक प्रोटोन अवरोधक दवा है जिसका अपयोग पाचन सर्तों जैसे एसीड रिप्लेक्सा एसर्यो पेट में अलसर और जैसे जोलिंगर एलीशन सिंड्रोम गैस्ट्रो एनो फजिया फांटा रोग और हैलीकोबैक्ट पाइलोडी नामक एक वैक्टिरिया के कारण अलसर किया जाता है एसीड भांटा तब तक है जब आपके पेट में एसीड का अधिक उत्पादन होता है रैवी मेड 40 mg का टबलेट इस परकिरिया को प्रभावी धंग से मुकावला करके काम करता है एक प्रोटन पॉम्प और रोधक आपके पेट की दिवार में पॉम्प को बलोक करता है जो पेट में एसीड को गुप्त करता ही जो करता है लेकिन और इसी लिए एक पेट में उत्पादित एसीड की मातरा को कम कर देता है इस तरह रेवीड 40MG टबलेट और संतोस या अमलता के लक्षनों का इलाज पेट में पेट के एसीड को बे असर करने और अनुओं को नुक्सान करने से बचाने के द्वारा कायर करता है रेवीड 40MG टबलेट दवाओ एक परिवार का एक हिस्सा है जिसे प्रोटोन फंप अवरोध को कहा जाता है यो अलसर अलसर दवा गड़तानत्र समंदी अस्तितियों जैसे अमलता, गैस्टरिक, एसीडिटी, और अलसर एटीसी जी आरदी या गैस्टरो ओस्टो फेनल रिफ्लेक्स रोड और जेलिंजर एलिसीन सिंडरोम की लंबी अवधिक यस्तिति के उपचार में के उपचार में इस्तेमाल होती है हेलिको वैक्टर फाइलोडी वैक्टिरिया को खत्म करने के लिए आपको अलसर विक्सित अलसर विक्सित करने के लिए अन्य दबाव के साथ संयोजन भी पडियोग किया जाता है एसीड भाटा तब होता है जब पेट में एसीड का अत्यधिक निर्मान होता है जो अनुसोधन और गले से अधिक होता है रेविमेड 40MG की टबलेट अन्य प्रो टॉन पंप और उद्ध को की तरह पेट की दिवार को मौझूद पंप को और उद्ध करके स्रावित एसीड को पेट में खतम कर देता है जिसके पेट के एसीड की मात्रा कम हो जाती है जिससे यह एसीड भाटा एसर निगलने में कठिनाई के लक्षनों को इलाज के में अत्यधिक प्रभावी होता है जैसे किसी भी परकार की दना निगलने में यहाँ पे जो कंट में दर्द करती है इसमें भी यह बहुत अच्छे से इसका रोल है यह अधिक मल्य पेट के एसीड के शाति ग्रस्थ होने से बचाता है और अलसर को चंगा करने में मदद करता है तो इसमें जो है कि टबलेट के सा साथ टबलेट फॉर्म में भी वह आपको उपलब उपलबधी को मौखिक रूप से लाया जा सकता है तो दोस्तों इसका कुछ साइड इफेक्ट है जो सीरदर्द संक्रमन गले में खुराक दस्त मांसपेशी खुजली उल्टी मांसपेशी में कमजोरी चिंता दोड़े अन्यमित दिल की धरकन एटी सी तो दोस्तों आज की वीडियो में और कुछ बताने वाला हूँ जो आप लोग तक नहीं जानते हैं तो दोस्तों फलिष्टिक ओवरी शिंद्रॉम जो दिस्तों इसमें जो कैस्टी फ्येसन हो जाती है और दाना नहीं पचता है कभी कभी कलेजा में दर्द होने लगता है अत्यधिक मातरा में लोग सही से भर पिट खनाने खापाते हैं और कभज ऐसी परकार से बनी होती है जो लोगों में बहुत ही आचर जनक हो जाती है कभी कभी तो लोग सिरियस माने जाते हैं तो दोस्तो यह मेडी के जो है बहुत ही असरदार योशन आयटी है मेडीकिन का नाम है कंपनी का नाम है बहुत अच्छी कंपनी है और इसका काम तुम नहीं इसका लाक्ति भी है, तो दोस्तो आधी वीडियो यह है रहा थैंक्स फ़र वाजिग माइपीट बीडियो टेकर दोस्तों मेरा वीडियो कैसा लगा तो ध्यान दीजिएगा और वीडियो में कॉमेंट करके ज़रू बताएगा जय हिंद जय भाराद